लाल बहादुर शास्त्री अस्पताल में पोस्टमार्टम कक्ष के सामने पानी निकासी की व्यवस्था नहीं होने से जल भराव की स्थिति निर्मित हो रही है, जिससे डॉक्टरों और कर्मचारियों सहित पोस्टमार्टम के बाद शव लेने आए मृतकों के परिजनों को परेशान होते देखा जा रहा है।
लाल बहादुर शास्त्री अस्पताल में सुपेला में नए भवन के सामने बनाए गए पोस्टमार्टम कक्ष के समीप नालियों का निर्माण नहीं होने की वजह से हल्की सी बरसात में ही यहां पानी भर जाता है, जिससे पोस्टमार्टम कक्ष आने वाले डॉक्टरों और कर्मचारियों को परेशान होना पड़ता है। डॉक्टरों को पोस्टमार्टम कक्ष तक पहुंचाने वाहनों का सहारा लेना पड़ता है। पानी के लगातार एक ही जगह पर एकत्र रहने की वजह से यहाँ डेंगू के लार्वा पनपने की संभावना भी बढ़ी है। वहीं अस्पताल की बाउंड्री वॉल से लगे एक संस्थान का पानी अस्पताल परिसर में लगातार गिरता रहता है। इसकी वजह से भी यहाँ जल जमाव की स्थिति बने रहती है। पिछले कई दिनों से ऐसी स्थिति बनी है। जल जमाव की स्थिति बनने से डॉक्टरों, कर्मचारियों सहित डेड बॉडी लेने आए परिजनों को परेशानियों का सामना करना पड़ता है। सबसे बड़ा खतरा एकत्र पानी में डेंगू के लार्वा पनपने का है। इससे स्थिति कभी भी खतरनाक हो सकती है, क्योंकि अस्पताल में मरीजों की भीड़ लगे रहती है। जल जमाव की स्थिति बनने से रोकने निगम प्रशासन को तत्काल यहाँ पानी निकासी के लिए नालियों का निर्माण किए जाने की जरूरत है। ग्रैंड ACN news के लिए संजय दुबे।